इस अंडाकार ब्रमांद की एक सच्चाई जिसे इस तरह समझ सकते हैं एक पागल था उसमें नाना प्रकार के पागल पन युथ लोग थे उनमे से तो कोई हस्ता तो हस्ते ही रहता कोई रोता तो रोते ही रहता कोई अपने चेहरे पर काली पोट कर खुश होता तो कोई लगातार चेहरा धोते रहता। इस तरह सब आलग अलग अनिक प्रकार के प्रित्य करते रहते। की में रो रहा हूं और मेरा रोना देखकर यह मुझे हस रहा है। उस पागल के दिमाग में एक खुरा पात उपजी की यह मुझे हस रहा है। इसको तो मैं सबक सिखाता हूं। यह सोचकर वह पा। गल्व यक्ती ने एक कुचा जो की कपड़े आदी का लपेटा हुआ गोल ह हुता है। वह कुचा लेकर चुपचा पास जाकर जोड़तार तरीके से उस परिचायक के खुले मुझ में घूसा दिया। वह कुचा परिचायक के गले तक चला गया और वह सास नहीं ले पाने से तुरंथ ही मर गया। यह बात पता चलने पर सभी कर्मचारी वहां आ पहु कि उसने बहुत बुरा काम किया है। उसने पाप किया है। बलकि वह अती खुश हो रहा था कि उसने बदला ले लिया जो उसके उपर हस रहा था। इसका सारांश यह है कि इस दुनिया में एक से बढ़कर एक पागल है जो अपने द्वारा की गई हर बात को सहीं मानते और दुसरे की बात कार्य को गलत साबित करते हैं। एक सवाल यह है कि क्या यह दुनिया पागल खाना है। यह सच है कि यह दुनिया ही पागल खाना है। और 9.9 प्रतिशत लोगों को इस दुनिया की सच्चाई नहीं पता फिर भी। वह अपने आपको शिक्षित क्या नही फिर सत्य कौन बताएगा। उत्तर यदी सत्य पुरुष भी आकर सच्छाई बताए तो भी उनकी बात कोई नहीं मानने वाला है। प्राश्टन तो क्या इस दुनिया में सच्छाई आही नहीं सकती, कोई जान ही नहीं सकते। उसके पागलपन का इलाज होने लगता है और वह सत्य से अवगत हो जाता है। आगे जानिये सबसे महत्वप्रून सवाल का जवाब। दुनिया के पागल खाने के डॉक्टर सत्य ज्यानी की क्या पहचान है।